हरियाणा के जिला पंचकुला में बर्ड फ्लू संक्रमण के बीच लापरवाही का एक बड़ा मामला सामने आया है। किसी अज्ञात द्वारा गांव के लिंक रोड के किनारे मरी हुई मुर्गियां फेंकी गई है। कुछ ग्रामीणों ने स्थानीय लोगों व जेसीबी की सहायता से संक्रमण से सुरक्षा के लिए इन मरी हुई मुर्गियों को दफनाया है। यहां हम आपको बता दें कि हाल ही में कोरोना वायरस के बाद अब बर्ड फ्लू ने देश के कई राज्यों में दस्तक दे दी है। बर्ड फ्लू के चलते लगातार मुर्गियों के मरने की सूचनाएं मिल रही हैं, जिसे देखते हुए प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग भी अलर्ट हो चुका है। जानकारी के अनुसार पंचकुला में दो पोल्ट्री फार्मों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हो गई है। ऐसे में उनके एक किलोमीटर के दायरे को संक्रमित जोन और इसके बाद 10 किलोमीटर के दायरे के क्षेत्र को सर्विलांस जोन घोषित किया गया है। हम आपको बता दें कि पुष्टि के बाद अब एक किलोमीटर के दायरे में पांच पोल्ट्री फार्मों की एक लाख छियासठ हजार एक सौ अट्ठाईस मुर्गियों को मारकर दबाया जाएगा। इसके लिए विभाग ने उनसठ टीमों का गठन किया है। पोल्ट्री फार्म के मालिकों को मुर्गियों को मारे जाने पर क्षतिपूर्ति के लिए प्रति मुर्गी नब्बे रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। इन क्षेत्रों की मुर्गियों व अंडों के साथ दाने की बाहर सप्लाई भी रोक लगा दी गई है। यह जानकारी पशुपालक विभाग के मंत्री जेपी दलाल ने दी। उन्होंने बताया कि मुर्गियों के मरने की सूचना मिलने के बाद सरकार ने पूरी जांच करवाई है। वहीं आपको बता दें कि जींद के कलोदा गांव में दस कौवों की मौत के बाद पशुपालन विभाग अलर्ट हो चुका है। शुक्रवार को उचाना राजकीय पशु अस्पताल के डॉक्टर राजबीर सिंह कलोदा गांव पहुंचे, जहां गुरुवार को दस कौवों के शव मिले थे। आसपास के गांवों में भी सर्वे किया गया। इस दौरान बर्ड फ्लू को देखते हुए रैपिड टीमें बनाई गई है। इसी बीच आरोपियों द्वारा मृत मुर्गियों के फेंके जाने से ग्रामीणों में डर का माहौल बना हुआ है। उन्हें डर है कि कहीं बर्ड फ्लू का संक्रमण उन्हें चपेट में ना ले ले। इस दौरान सूचना के बाद भी प्रशासन का कोई भी अधिकारी मौके पर नहीं पहुंचा और ना ही कोई जांच कार्यवाही अमल में लाई गई है। ग्रामीणों का कहना है कि उन्होंने स्वयं ही संक्रमण के डर से लोगों की सहायता से जेसीबी बुलाकर इन मृत मुर्गियों को दफनाया है। ग्रामीणों ने बताया कि हमें नहीं पता कि कौन रात के समय यहाँ ये मरी हुई मुर्गियां फेंक गया है। हमें तो जानकारी मिली थी कि सड़क किनारे लगभग 250 से 300 मरी हुई मुर्गियां पड़ी हैं।
क्या नाम है आपका और ये जो मुर्गियां हैं गांव के नज़दीक पड़ी थी, किस तरह से आप लोगों को पता चला और आप लोग इन्हें दबाने का जो काम कर रहे हो ये किस लिए किया जा रहा है? क्या किसी के आदेश आए थे?
नहीं, किसी के आदेश नहीं आए जी। हमें अपना गांव सेफ रखने के लिए, ताकि ये बीमारी जो बर्ड फ्लू आजकल चल रहा है ये हमारे गांव में ना एंटर कर पाए, इसलिए हम अपने फ्रेंड सर्कल के एफर्ट से ही इसको यहाँ मट्टी में दबाया जा रहा है।
कितनी जो है मुर्गियों की संख्या थी जो मरी हुई है?
आ, सर यहाँ 200-250 के आसपास थी और हमें कल ही पता लगा, जैसे यार दोस्त यहाँ खेतों में आते हैं तो उनसे पता लगा कि यहाँ पे मुर्गियाँ पड़ी हुई हैं, तो हम अपने गांव का जो है कि सेफ पॉइंट लेते हुए इसको यहाँ दफनाया जा रहा है। और ये भी नहीं पता चल पाया कि कौन यहाँ गिर गया और कब गिर गया था इसको।
क्या आसपास में कोई पोल्ट्री फार्म है जहां से यहाँ मुर्गियां गिराई जा सकती हैं?
हाँ, यहाँ देखिए रैपरानी और बरवारा बेल्ट है, यहाँ पे तकरीबन कनौली हो गया इस साइड, दबकोरी साइड, इस साइड सभी आसपास पोल्ट्री फार्म्स तो हैं ही हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.